हेलो भाई, नमस्कार। मैं दुर्गेश अपने YouTube channel Durgesh trick में आपका स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे NCERT के बुक Class-10 की द्विघात समीकरण जो होते हैं उनको उनके mul sutr dvara ज्ञात कैसे करेंगे। तो सूत्र तो दो होते हैं, एक shridharachary vidhi से सॉल्व कर सकते हैं या एक उमर खयाम की विधि है। दो फार्मूला है, लेकिन इसमें हाई स्कूल में जो प्रयोग किया गया है केवल shridharachary फार्मूले का प्रयोग किया गया है, shridharachary जी के फार्मूलों को। तो आइए स्टार्ट करते हैं Class-10 की बुक NCERT की। द्विघात टॉपिक देखिए, द्विघात समीकरण के mul sutr dvara ज्ञात करना। अब क्या करना है कि पहले shridharachary जी के फार्मूले को देख लेते हैं, उनका फार्मूला क्या होता है। फार्मूला आपको याद करना पड़ेगा जो कि मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जब तक पढ़ाई करेंगे तब तक इस फार्मूले का योग हो, उपयोग होता रहेगा। जो फार्मूला है x is equal to minus b plus minus under root b square minus four a c, ये फार्मूला है अपान टू ए। आइए फार्मूले को एक बार और ध्यान दे देते हैं। Minus b plus minus b square minus four a c upon two a. अब ये फार्मूला आप याद कर लीजिए। ये जो बीच में दिया है इसे कहते हैं vivikatar. ये जो बीच में अंडर रूट में दिया है under root b square minus four a c, उसे कहते हैं vivikatar. Vivikatar is equal to, इसे डी से प्रदर्शित करते हैं, हो जाएगा b square minus four a c. इसी में जान लेते हैं vivikatar जो होता है, इसकी सहायता से हम द्विघात समीकरण के mulo ke lakshn के बारे में जानते हैं, जान सकते हैं। इसकी सहायता से हम द्विघात समीकरण के mulo ke lakshn ज्ञात करते हैं। तो आज हम देख लेते हैं क्या क्या होता है। ए नंबर पे जो होता है, अगर b square minus four a c बड़ा हो गया जीरो से, तो जो d का मान आएगा वो वास्तविक रहेगा, अर्थात vivikatar जो आएगा वो वास्तविक होगा, d बराबर पॉजिटिव। भाई जीरो से बड़ा आएगा तो प्लस में आएगा ही, वास्तविक आएगा।
वास्तविक में आएगा। अब आते हैं बी, बी को देख लेते हैं। तो ये हो जाएगा, बी में क्या दिया रहेगा, B square minus four A C is equal to zero. अगर डी का मान जीरो आ गया, डी बराबर जीरो, तो मूल बराबर होंगे इसके बराबर। अगर सी वाला देखते हैं तो B square minus four A C अगर जीरो से छोटा आएगा, अर्थात डी जो आएगा वो निगेटिव में आएगा, तो इसके मूल वास्तविक नहीं होंगे, वास्तविक, इसके मूल वास्तविक नहीं होंगे। तो यहां तक इस फार्मूले का लक्षण भी ज्ञात पता चल जाए, चल गया आपको। और जो फार्मूला है minus B plus minus B square minus four A C upon two A, आपको इसके बारे में भी जानकारी होगी। अब आते हैं प्रश्नावली फोर ई में, जो NCERT की बुक है Class-10 की फोर ई। मैं हर एक टाइप का क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा, आप क्वेश्चन को देख सकते हैं और अपने से फुल एक्सपीरियंस के साथ, फुल कॉन्फिडेंस के साथ सॉल्व कीजिएगा क्वेश्चन को, कोई भी क्वेश्चन। हम ले लेते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, ये आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की तरफ। जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट दिया है इसमें two x square plus fourteen x plus nine equal to zero. अब हमें इसे समीकरण, समीकरण के जो सूत्र हैं, shridharachary जी के सूत्र हैं, सूत्र की सहायता से हमें सॉल्व करना है। तो आइए सॉल्व करते हैं। ये जो समीकरण दिया है पहले इसकी तुलना करेंगे, A x square plus B x plus C equal to zero. अब जो ये ए का मान दिया है वहीं ए यहां पर गुणांक है, तो यहां पर ए बराबर ए का मान जो आया है यहां पर दो लिखेंगे और बी बराबर तुलना करेंगे, यहां पर लिख दे रहा हूं मैं तुलना करने पर। तो अब जो बी का मान आएगा चौदह आएगा, चिन्ह के साथ लिखेंगे। मान लीजिए यहाँ प्लस है तो मैं नहीं लिखा हूं, लेकिन जब माइनस रहेगा तो लिखेंगे यहाँ पर।
सी का मान प्लस नौ। अब फार्मूले को देख लेते हैं, फार्मूले को लिख लेते हैं। फार्मूला क्या होता है, एक्स shridharachary जी का x minus b plus minus b square minus four a c under root upon two a से सॉल्व करते हैं। तो बी का मान कितना दिया है चौदह, प्लस माइनस बी का मान कितना दिया है चौदह, इसका वर्ग होगा माइनस फोर इंटू ए का मान कितना दिया है टू इंटू सी का मान दिया है नाइन अपान अपान टू ए, ये हो जाएगा अंडर रूट में है। अब इसके बाद माइनस फोर्टीन प्लस माइनस ये आएगा चौदह जो दिया है, इसको जब वर्ग रूप करेंगे तो वन नाइन्टी सिक्स आ जाएगा माइनस, इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा सेवेंटी टू, एट नाइन या सेवेंटी टू अंडर रूट में हो जाएगा अपान टू इंटू ए का मान कितना दिया है, ए का मान टू दिया है। बस मान रखना है, सॉल्व करते चले जाना है बिल्कुल आसान तरीके से। प्लस प्लस माइनस इसको जब, जब घटाएंगे तो ये आ जाएगा one twenty four upon four. अब क्या करते हैं कि यहां से एक बार और सॉल्व करते हैं, माइनस फोर्टीन प्लस माइनस इसको ट्वेंटी और वन ट्वेंटी फोर को लिख सकते हैं four into thirty one under root में अपान फोर। अब क्या करते हैं, टू कॉमन ले लेते हैं। जब टू कॉमन ले लेंगे तो ये बचेगा minus seven plus minus four under root में है, बाहर आएगा तो टू आ जाएगा, टू कॉमन कर देंगे तो ये बचेगा अन, अंदर में थर्टी वन अपान फोर, ये इससे कट जाएगा, आ जाएगा टू, यहां पर आ जाएगा minus seven plus minus thirty one upon two. ये एक्स का मान है, आप देख ही रहे हैं फार्मूले में एक्स का मान हमारा आ गया इतना, यही हमारा आंसर आ जाएगा। एक्स का मान इतना आया है minus seven plus minus under root three thirty one upon two. अब ये तो केवल फार्मूले को सिंपल यूज कर, मैं करके बताया हूं। अब थोड़ा क्वेश्चन के देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या, mulo ke lakshn ज्ञात करने के लिए बोला है। तो mulo को के lakshn ज्ञात करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, जो vivikatar हमने बताया था, vivikatar, vivikatar डी बराबर मैं लिख दे रहा हूं, डी बराबर आ जाएगा B square minus four A C. Solve करेंगे, vivikatar ज्ञात करना है हमें कि vivikatar क्या। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते देख लेते हैं, अंडर रूट में दिया है। यहाँ पर d is equal to समीकरण, पहले क्वेश्चन लिख लेते हैं। क्वेश्चन क्या दिया है, थ्री एक्स स्क्वायर, आपको क्वेश्चन स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, minus four under root three x plus four equal to zero. अब यहां से A x square plus B x plus C equal to zero से तुलना करने पर ए का मान कितना हो जाएगा, यहाँ पर ए इक्वल टू थ्री हो जाएगा, comma B equal to minus four under root three हो जाएगा, सी इक्वल टू फोर आ जाएगा। अब क्या करेंगे, इस फार्मूले में vivikatar वाले फार्मूले में रखेंगे, देखेंगे मान क्या आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है, बराबर आ रहा है, निगेटिव आ रहा है, तो उसके अनुसार बताएंगे मूलों के इसके इसके मूल के जो लक्षण होंगे क्या होंगे। तो इसमें रखते हैं बी स्क्वायर का मान minus four under root three का वर्ग माइनस फोर इंटू ए का मान कितना होगा, ए का मान थ्री है इंटू सी का मान फोर है। अब डी इक्वल टू इसको जब वर्ग कर करके सॉल्व करेंगे तो सिक्सटीन इंटू ये हो जाएगा थ्री माइनस ये हो जाएगा चार चौक सोलह होते हैं अड़तालीस हो जाएगा ये। अब डी इक्वल टू ये forty eight minus forty eight ये कट जाएगा, प्लस माइनस में है तो डी बराबर जीरो, अर्थात इसके मूल जो होंगे बराबर होंगे। अब बराबर कैसे होंगे, आइए मैं सिद्ध करके आपको दिखा दे रहा हूँ, क्वेश्चन मतलब सॉल्व करके दिखा दे रहा हूँ। मान लीजिए shridharachary फार्मूला लगा रहे हैं, x बराबर minus b plus minus b square minus four a c under root हो जाएगा। आप क्वेश्चन सॉल्व करते रहेंगे, कई बार सॉल्व करेंगे, कई बार एक ही फार्मूले को लिखेंगे तो आपको फार्मूला याद हो जाएगा, अन्यथा इस तरह याद करेंगे नहीं। क्या कीजिएगा, याद करते वक्त आप एक बार कहीं भी घूमते रहिए, सोच जो है कि एक बार सोच लीजिए फार्मूला को, आप फार्मूला आप बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। और जो vivikatar के लक्षण है उसको भी जो है कि आप आराम से घूमते हुए कहीं भी रहिए आप उसको सॉल्व कर दीजिए। तो इस फार्मूले से हमें जो है कि मूल बराबर हैं ज्ञात कर लेते हैं, मूल क्या होंगे इसका। यहाँ पर सभी का मान ज्ञात किए ही हैं, माइनस बी माइनस कोष्टक minus four under root three हो जाएगा, plus minus minus four under root three का वर्ग माइनस फोर इंटू ए का मान दिया है हमारा थ्री इंटू सी का मान दिया है फोर, ये हो जाएगा पूरा under root upon two into three.
X, x is equal to, जब माइनस माइनस होगा तो प्लस हो जाएगा four under root three plus minus. अब इसको जब सॉल्व करेंगे, स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा sixteen into minus minus plus हो जाएगा, पहली बात सिक्सटीन इंटू थ्री आ जाएगा, तो ये आ जाएगा फोर्टी एट माइनस ये फोर्टी एट। इसी के अंदर का मान जो होता है vivikatar होता है। डायरेक्ट चाहेंगे तो आप यहाँ से रख कर मान इसको ज्ञात कर सकते हैं। अपान थ्री, ये इसका मल्टीप्लाई जब कर देंगे तो ये आ जाएगा सिक्स। अब ये मान हमारा जीरो हो गया, तो इस साइड का पूरा मान zero, x is equal to four under root three upon six is equal to four को फोर रहने दीजिए, सिक्स को अरे अंडर रूट थ्री को इतना लिख दीजिए, अरे अंडर रूट थ्री लिखिए। फिर इसके बाद सिक्स जो दिया है उसको लिख लीजिए, two into under root three into under root three, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे आपस में तो ये जो है कि थ्री हट जाएगा, तो यहाँ पर थ्री आ जाएगा, थ्री इंटू टू सिक्स हो जाएगा, सिक्स बराबर सिक्स को इतना भी लिख सकते हैं। अब क्या करेंगे, इसको इससे काट देते हैं, टू से इसको काट देते हैं। अब यहां से x का मान ज्ञात कर लेते हैं, x का मान आ जाएगा हमारा two upon under root three. X का मान दिया, चूंकि जबकि यहां पर d बराबर जीरो आ गया तो हम लिख सकते हैं अतः मूल बराबर होंगे, तो मूल बराबर होंगे अर्थात यहां पर अल्फा बराबर जो भी अल्फा बराबर भी आएगा दो अपान अंडर रूट थ्री और बीटा बराबर भी दो अपान अंडर रूट थ्री आएंगे। अल्फा बीटा मूल होते हैं, मैं आपको फर्स्ट ही क्लास में बताए हैं कि द्विघात समीकरण के मूल मूलों को प्रदर्शित अल्फा एवं बीटा से करते हैं। देखिए यही हमारा आंसर आ जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन और बाकी के क्वेश्चन आप सॉल्व कीजिए, कोई क्वेश्चन नहीं आया कमेंट करके आप जो है कि हमें पूछ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन स्क्रीन पे आपको क्वेश्चन दिखाई दे रहा होगा। यदि two x square plus two x square plus k x plus three is equal to zero, तो के का मान पूछ रहा है, के बराबर वाट, के का मान पूछ रहा है, तो के के लिए अब हम क्या करेंगे, vivikatar ज्ञात कर लेंगे। इसमें दिया है मूल बराबर है, मूल बराबर है अर्थात डी बराबर जीरो हो जाएगा। तो डी का मान कितना है, ये होता है B square minus four A C equal to zero. अब ये जो समीकरण है इसको तुलना कर देते हैं A X square plus B X plus C equal to zero से तुलना करने पर, आप ध्यान दीजिएगा, तुलना करने पर ए का मान यहां से ज्ञात कर लेंगे, ए बराबर आ जाएगा टू, बी बराबर आ जाएगा के और सी बराबर आ जाएगा थ्री। अब यहां से बी स्क्वायर, बी स्क्वायर अर्थात के स्क्वायर, के स्क्वायर हो जाएगा माइनस फोर इंटू ए का मान टू इंटू सी का मान थ्री इक्वल टू जीरो। अब के बराबर आ जाएगा ये चार तीन बारह दूना चौबीस, माइनस में इस साइड जाएगा तो प्लस में चौबीस, ये स्क्वायर है, इसको स्क्वायर रूट जब हटाएंगे, स्क्वायर हटाएंगे जब तो रूट में आ जाएगा इस साइड का ट्वेंटी फोर। अब k equal to four into six लिख सकते हैं, तो equal to plus minus two under root six, यही हमारा जो है कि के का मान आ जाएगा, k equal to plus minus two under root six, यही हमारा के का मान आ जाएगा। अब आगे के जो क्वेश्चन है सभी के vivikatar ज्ञात कर रहे हैं, पंद्रह सोलह अठारह तेईस जो है कि सभी को सॉल्व करना है आपको। आप हर एक टाइप को मैं क्वेश्चन सॉल्व करा दिया हूं, आप बिल्कुल इंटरेस्ट के साथ, एकदम बिल्कुल कॉन्फिडेंस, फुल कॉन्फिडेंस के साथ आप क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा, एक भी क्वेश्चन आपको फंसने लायक नहीं है। आशा करता हूं ये वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। तो प्लीज हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि Class-10 की मैं बुक लगभग लगभग मैं पूरी सॉल्व कराऊंगा। आशा, धन्यवाद।